जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका bahadur sir और आप लोग देखना शुरू कर चुके हैं आपका favourite YouTube channel free education. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम भारत के प्रमुख दर्रों को डिस्कस करने वाले हैं। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, इस टॉपिक से एक से दो क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। और दोस्तों, दर्रों में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि दर्रा होता क्या है। इसके बाद हम पढ़ेंगे कि वो दर्रा किस राज्य में स्थित है, ठीक है। इसके बाद हम पढ़ेंगे कि जो दर्रा है वो किन दो स्थानों को आपस में जोड़ता है या फिर किन दो स्थानों को आपस में अलग करता है, ठीक है, ये पढ़ेंगे। चौथा हम पढ़ने वाले हैं कि यदि किसी दर्रे से कोई महत्वपूर्ण फैक्ट बनता है तो उसको भी हम डिस्कस करेंगे, यानी कि भारत के प्रमुख दर्रों से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं उन सभी क्वेश्चन को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि दर्रा होता क्या है। दर्रे को कहा जाता है इंग्लिश में माउंटेन पास, ठीक है। और दोस्तों, आप लोग फोटो में देख पा रहे होंगे ये जो सकरा सा रास्ता है, ठीक है, यही कहलाता है दर्रा, ठीक है। तो दोस्तों, पहाड़ों एवं पर्वतीय क्षेत्रों में पाए जाने वाले आवागमन के प्राकृतिक और सक्रिय मार्ग को क्या कहा जाता है, दर्रा कहा जाता है, ठीक है। आप लोग यहाँ पर फोटो में देख पा रहे होंगे ये सारे के सारे क्या हैं, ये दर्रे हैं, ठीक है। और दर्रे का मतलब क्या होता है, दो पहाड़ों के बीच की जगह। जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे एक पहाड़ यहाँ पर है और एक पहाड़ यहाँ पर है, तो दो पहाड़ों के बीच की ये जगह है, ठीक है, जो नीचे की ओर दबी होती है। तो ये जो रास्ता आप देख पा रहे होंगे ये नीचे की ओर दबा हुआ है, ठीक है। और ये जो संरचना है ये कैसे बन जाती है, तो पहाड़ों से नदी बहने की वजह से ये संरचना बन जाती है। नदी बहने की वजह से ये संरचना तो बनती ही है। इसके अलावा भूकंप, ज्वालामुखी, जमीन का खिसकना, उल्का पिंडों का गिरना आदि वजह से ये जो दर्रे हैं इनका निर्माण हो जाता है, ठीक है। तो आइए दोस्तों, हम फर्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा कि सतलुज नदी भारत में किस दर्रे से प्रवेश करती है, तो सतलुज नदी जो है ये भारत में सिपकीला दर्रा से प्रवेश करती है, ठीक है। और पूछा जाएगा आपसे एग्जाम में कि सिपकीला दर्रा किस राज्य में स्थित है, तो सिपकीला दर्रा जो है ये हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है, ठीक है। यही पूछा गया है कि सिपकीला दर्रा किस राज्य में स्थित है, तो सिपकीला दर्रा जो है ये हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है, ठीक है। बताइए कौन सा दर्रा शिमला को तिब्बत से जोड़ता है, तो शिमला को तिब्बत से जोड़ने वाला रास्ता जो है वो सिपकीला दर्रा है, ठीक है। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिपकीले दर्रे का निर्माण किस नदी के द्वारा किया गया है, तो देखिए हम लोग पढ़ चुके हैं कि दर्रे का निर्माण नदियों के द्वारा किया जाता है, भूकंप के द्वारा किया जाता है। तो सिपकीले दर्रे का निर्माण जो है ये किस नदी के द्वारा किया गया है, सतलुज नदी के द्वारा किया गया है, ठीक है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए सिपकीला दर्रा से कौन कौन से फैक्ट हमने पढ़े हैं। ये दर्रा हिमाचल प्रदेश में स्थित है और हिमाचल प्रदेश की जास्कर श्रेणी में स्थित है। और सतलुज नदी जो है इस, इसी दर्रे से भारत में प्रवेश करती है और ये जो दर्रा है ये शिमला को तिब्बत से जोड़ता है, ठीक है। और इस दर्रे का निर्माण सतलुज नदी के द्वारा हुआ है। और समुद्र तल से सिपकीले दर्रे की ऊंचाई कितनी है? तो तैंतालीस सौ मीटर इसकी ऊंचाई है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रोहतांग दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो रोहतांग दर्रा जो है ये भी हिमाचल प्रदेश में स्थित है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। किस नदी का उद्गम रोहतांग दर्रे के पीर पर पंजाल पर्वतमाला में होता है? तो दोस्तों जो व्यास नदी है ना, इसका उद्गम रोहतांग दर्रे के पीर पंजाल पर्वतमाला में होता है। अटल सुरंग किस दर्रे में स्थित है? तो जो अटल सुरंग है दोस्तों ये रोहतांग दर्रे में स्थित है। नेक्स्ट है, हम बात कर लेते हैं रोहतांग दर्रा की। तो ये दर्रा हिमाचल प्रदेश की पीर पंजाल श्रेणी में स्थित है। इसकी समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है? तो चार हज़ार छः सौ तीस मीटर और ये मनाली और लेह मार्ग सड़क को जोड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा देवसा दर्रा। और देवसा दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ये भी हिमाचल प्रदेश में स्थित है। और देवसा दर्रा की बात करें तो ये हिमालयी पर्वतमालाओं का एक पहाड़ी दर्रा है, ठीक है। ये हिमाचल प्रदेश के कुल्लू और स्पीति जिलों को जोड़ता है। आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये हिमाचल प्रदेश के कुल्लू और स्पीति जिले को जोड़ रहा है, ठीक है। दर्रे की ऊंचाई कितनी है समुद्र तल से? पाँच हज़ार तीन सौ साठ मीटर। और जॉयदीप सरकार ने अपने दल के साथ कुल्लू में पर्वत नदी घाटी से गुजरने के बाद इस दर्रे की खोज करी थी। नेक्स्ट है, लापचा ला दर्रा कहाँ स्थित है? तो ये भी हिमाचल प्रदेश में स्थित है। हम बिल्कुल सीक्वेंस में पढ़ रहे हैं। सबसे पहले हिमाचल प्रदेश के जितने भी दर्रे हैं उनको एक क्रम में हमने अरेंज कर लिया, ताकि यदि आप नोट्स बना रहे हैं या फिर ए, मतलब आप ए, इस प्रकार से सीक्वेंस में पढ़ने से सबसे बड़ा फायदा यही होता है कि आपको चीज़ें याद करने में आसानी हो जाती हैं। तो लाप लापचा ला दर्रा कहाँ पर स्थित है? हिमाचल प्रदेश में स्थित है। और बताइए कि जो चिनाब नदी है ये कहाँ से निकलती है? तो चिनाब नदी जो है ये बारालाचा दर्रा से निकलती है, ठीक है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और बारालाचा दर्रा जो है ये लाहौल जिले को खालिस्तान से जोड़ता है। तो बारालाचा दर्रा ये लाहौल जिले को जोड़ता है लेह से। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए बारालाचा दर्रा हिमाचल प्रदेश की जास्कर श्रेणी में स्थित है और ये हिमाचल प्रदेश के लाहौल जिले को लद्दाख के लेह से जोड़ता है, ठीक है। और इसकी ऊंचाई कितनी है? तो 4845 मीटर और चिनाब नदी इसी दर्रे से निकलती है। नेक्स्ट वन है हमारा, हिमाचल प्रदेश सरकार ने किन दो स्थानों के बीच अपनी पहली इलेक्ट्रिक बस सेवा शुरू करी है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों कुल्लू मनाली और रोहतांग दर्रे के बीच में हिमाचल प्रदेश सरकार ने अपनी पहली इलेक्ट्रिक बस सेवा शुरू करी है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए हिमाचल प्रदेश के कितने दर्रों को हम पढ़ चुके हैं उन सभी को हम अब ट्रिक के माध्यम से याद करने वाले हैं। तो देखिए दोस्तों हिमाचल प्रदेश के प्रमुख दर्रों को याद करने के लिए आपको एक लॉजिक लगाना है, एक ट्रिक याद रखना है। ट्रिक क्या है हमारी? रोहित नाम का आपका दोस्त है, ठीक है। रोहित के पास में एक सिप है, ठीक है, और रोहित का सिप कैसा है? बड़ा है, छोटा मोटा आदमी नहीं है भैया रोहित। रोहित जो है उसका सिप बहुत ही ज़्यादा बड़ा है। तो रोहित से क्या बन जाएगा हमारा? रोहितांग दर्रा, ठीक है। सिप से हमारा क्या बन जाएगा? सिपकीला दर्रा। और देखिए रोहित का सिप देखो बड़ा है, देखो से हमारा बन जाएगा देवसा दर्रा, और बड़ा से हमारा क्या बन जाएगा? बारालाचा दर्रा बन जाएगा। तो इस प्रकार से हिमाचल प्रदेश के जितने भी दर्रे हैं वो हमें ट्रिक के माध्यम से याद हो जाते हैं। एक इसी क्रम में सभी राज्यों के दर्रों को हम बिल्कुल आसान भाषा में पढ़ रहे हैं और लास्ट में हम उनकी ट्रिक भी बता रहे हैं। तो यदि आपको वीडियो की क्वालिटी और आपके bahadur sir की मेहनत पसंद आ रही है ना, तो वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ में इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। और दोस्तों इसी प्रकार से यदि आप Static Gk को पढ़ना चाहते हैं, साइंस को पढ़ना चाहते हैं या फिर Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं, तो हमारी तीनों ई बुक्स लॉन्च हो गई हैं। कम समय में फास्ट रिवीजन के लिए और अपनी तैयारी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए हमारी इन सभी ई बुक्स को आप परचेस कर लीजिए। ई बुक्स का लिंक कहाँ पर मिलेगा? वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। और अभी दो दिन के लिए मैंने एक ऑफर शुरू किया है, यदि आप Static Gk की नाइन्टी नाइन रुपीज़ की ई बुक लेते हैं तो आपके लिए साइंस का ई बुक फ्री दिया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं। बताइए इमिसला दर्रा कहाँ स्थित है? तो इमिसला दर्रा जो है ये लद्दाख में स्थित है, ठीक है। और इमिसला दर्रा की हम ऊंचाई की बात करें तो ये 5290 मीटर ऊंचा है, ठीक है। और यह एक अंतर्राष्ट्रीय उच्च पर्वतीय दर्रा है। और ये कहाँ पर, ये जो है ये भारत के लद्दाख और चाइना के तिब्बत के बीच में स्थित है। याद रखना, लद्दाख और तिब्बत को आपस में जोड़ने वाला दर्रा कौन सा है? इमिसला दर्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोटूला दर्रा कहाँ पर स्थित है? तो फोटूला दर्रा लद्दाख में स्थित है। और हम बात करें कि ये भारत में हिमा हिमालय की जास्कर श्रेणी में श्रीनगर लेह राजमार्ग पर स्थित है, ठीक है। और यह एक पहाड़ी दर्रा है, ठीक है। और 4108 मीटर की ऊंचाई राजमार्ग पर उच्चतम बिंदु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तिब्बत के लिहासा को लद्दाख से कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो लिहासा को लद्दाख से जोड़ने वाला जो दर्रा है वो है लनकला दर्रा, ठीक है। और ये दर्रा भी कहाँ पर स्थित है? तो लद्दाख में स्थित है। और काराकोरम दर्रा की बात करें, काराकोरम दर्रा कहाँ पर स्थित है? लद्दाख में स्थित है। और एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि भारत का सबसे ऊंचाई पर स्थित दर्रा कौन सा है? तो सबसे ऊंचाई पर स्थित दर्रा जो है ये काराकोरम दर्रा ही है, ठीक है।
और काराकोरम दर्रा लद्दाख क्षेत्र में काराकोरम पहाड़ियों के मध्य में स्थित है और ये भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है। समुद्र तल से इसकी ऊंचाई कितनी है? तो पाँच हज़ार छः सौ चौवन मीटर और ये पीओके और चाइना को जोड़ता है। ठीक है, याद रखना ये पीओके और चाइना को आपस में जोड़ता है। जोजिला दर्रा कहाँ पर स्थित है? तो ये भी लद्दाख में स्थित है। ठीक है, और जोजिले दर्रे का निर्माण किस नदी के द्वारा हुआ है? तो देखिए हमने डेफिनेशन में ही पढ़ा था कि जो दर्रा है इसका निर्माण किसी नदी के द्वारा किया जाता है। ज़्यादातर दर्रे का निर्माण होता है नदी के माध्यम से, लेकिन दर्रे के निर्माण के कारण कई सारे हो सकते हैं, भूकंप का आना, ज्वालामुखी का आना। ठीक है, तो जोजिला दर्रे का निर्माण जो है ये सिंधु नदी के द्वारा हुआ है। जोजिला दर्रा की बात करें तो ये दर्रा लद्दाख के कारगिल जिले में स्थित है और ये लेह और श्रीनगर को आपस में जोड़ता है। ठीक है, किस किस को? लेह और श्रीनगर को आपस में जोड़ता है। इस दर्रे का निर्माण सिंधु नदी के द्वारा हुआ है। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये। और ऊंचाई कितनी है? तो पैंतीस सौ अट्ठाईस मीटर इसकी समुद्र तल से ऊंचाई है। खारटुंगला दर्रा कहाँ पर स्थित है? तो ये भी लद्दाख में स्थित है। और देखिए दोस्तों, लद्दाख के कौन-कौन से दर्रों को हम पढ़ चुके हैं उन सभी को हम ट्रिक के माध्यम से याद कर लेते हैं। देखिए लद्दाख के हम छह प्रमुख दर्रों को पढ़ चुके हैं और इन दर्रों को याद करना बहुत ही ज़्यादा कठिनाई का काम है, लेकिन यदि आप ट्रिक से याद कर लेते हैं तो इन दर्रों को आप कभी नहीं भूलेंगे। देखिए लद्दाख की ट्रिक कैसे याद करना है, बिल्कुल सरल है। काजू, इमली, खीरा, मतलब जितने भी फल फ्रूट है ना, ठीक है, काजू, इमली, खीरा सब कहाँ पर फर रहे हैं? फर रहे हैं मतलब उत्पादन कहाँ पर हो रहा है? लद्दाख में फर रहे हैं, ऐसा आपको याद रखना है। काजू, इमली और खीरा ये सब कहाँ पर फर रहे हैं? लद्दाख में। आइए वर्णन कर लेते हैं। का से हमारा बन जाएगा काराकोरम दर्रा, लद्दाख में है। जू से हमारा बन जाएगा जोजिला दर्रा, लद्दाख में है। ठीक है, इमली के इम से हमारा बन जाएगा इमिस दर्रा और ली से हमारा बन जाएगा लन, लनकला दर्रा। ठीक है, और खीरा से हमारा क्या बन रहा है? तो खीरा से हमारा बन जाएगा खारटुंगला दर्रा। ठीक है, फर रहे हैं या फिर फट रहे हैं, ठीक है, तो फट से हमारा बन जाएगा फोटूला दर्रा। कहाँ पर हैं? लद्दाख में स्थित हैं। तो इस प्रकार से यदि आप ट्रिक याद कर लेते हैं तो ये चीज़ें आपको लंबे समय तक याद रहेंगी और ट्रिक के माध्यम से यदि आप याद नहीं करेंगे तो आप जल्दी भूल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है और काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इसके बारे में पता रहना आप लोगों के लिए ज़रूरी है। बताइए उत्तराखंड में उस दर्रे का नाम क्या है जिसका उपयोग तीर्थयात्री कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए करते हैं? तो देखिए दोस्तों, कैलाश मानसरोवर की यात्रा के लिए जिस दर्रे का उपयोग करके यात्री जाते हैं उस दर्रे का नाम है लिपुलेख दर्रा। डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिपुलेख दर्रा कहाँ स्थित है? तो ये उत्तराखंड में स्थित है, ठीक है। और हम बात करें इसी क्रम में नीति दर्रा की, तो नीति दर्रा ये भी कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड में स्थित है, ठीक है। और नीति दर्रा उत्तराखंड में स्थित है, लेकिन याद रखना कि ये उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है, ठीक है। ये उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है और पाँच हज़ार तिरपन मीटर पर ये स्थित है ऊंचाई पर। बताइए मंगसाधुरा दर्रा कहाँ पर स्थित है? तो ये उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले में स्थित है। और उत्तराखंड के तीन प्रमुख दर्रे हम पढ़ चुके हैं, तीन क्या चार प्रमुख दर्रे हम पढ़ चुके हैं। और उत्तराखंड के दर्रों को याद करने के लिए आपको मन में सोचना है कि एक लड़की है, आपकी दोस्त हो सकती है, बहन हो सकती है, ठीक है, उसका नाम है नीलिमा और वो कहाँ की है? वो उत्तराखंड की रहने वाली है, ठीक है। तो नीलिमा के नी से बन जाएगा नीति दर्रा, ली से बन जाएगा लिपुलेख दर्रा और माँ से हमारा बन जाएगा माना दर्रा और इसी से बन जाएगा मंगसाधुरा दर्रा, ठीक है। ये चार दर्रे कहाँ के हैं? उत्तराखंड के दर्रे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सा दर्रा श्रीनगर को गिलगिट से जोड़ता है? तो श्रीनगर को गिलगिट से जोड़ने वाला दर्रा है बुर्जिल दर्रा। और नेक्स्ट बात करें बुर्जिल दर्रा की, कहाँ पर स्थित है? जम्मू कश्मीर में। और ये दर्रा कश्मीर घाटी को लद्दाख के दी ओसाई मैदानों से जोड़ता है और 13,500 फीट की ऊंचाई पर ये स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा जम्मू घाटी को कश्मीर घाटी से जोड़ता है? तो बनिहाल दर्रा जो है ये जम्मू घाटी को कश्मीर घाटी से जोड़ता है और ये दर्रा कहाँ पर स्थित है? जम्मू कश्मीर में। बताइए, जवाहर सुरंग नामक एक सड़क सुरंग किस दर्रे के नीचे स्थित है? तो जवाहर सुरंग की यदि हम बात करें, ये स्थित है बनिहाल दर्रे के नीचे, ठीक है। आप लोग देख पा रहे होंगे जवाहर सुरंग कहाँ पर है? बनिहाल दर्रे के नीचे है, ठीक है। जम्मू कश्मीर के हमने तीन दर्रे पढ़े हैं, एक तो पीर पंजाल दर्रा, दूसरा बनिहाल दर्रा और तीसरा पढ़ा है बुर्जिल दर्रा। अब इनको हम कैसे याद कर सकते हैं? आपको केवल सोचना है कि जम्मू कश्मीर में जो बाबू होते हैं, ठीक है, बाबू आपके सोना बाबू, वो ठीक नहीं होते, वो पीर होते हैं, जैसे पीर बाबा नहीं होते, ढोंगी बाबा, ठीक है। इसी प्रकार से जम्मू कश्मीर के बाबू मतलब जो भी है आप लोग समझ जाओ, केवल आपको पीर बाबू पकड़ना है शब्द, और पीर बाबू से पीर से बन जाएगा पीर पंजाल दर्रा, बाबू के बाद से बन जाएगा बनिहाल दर्रा और दूसरे बू से बन जाएगा बुर्जिल दर्रा। ये सारे दर्रे कहाँ पर हैं? जम्मू कश्मीर में हैं, ठीक है। थालघाट दर्रा की हम बात कर लेते हैं। थालघाट दर्रा जो है ये महाराष्ट्र का दर्रा है, ठीक है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और नासिक और मुंबई को कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो नासिक और मुंबई को जोड़ने वाला दर्रा जो है वो है थालघाट दर्रा।
नेक्स्ट है, नाथुला दर्रा कहाँ पर स्थित है? तो नाथुला दर्रा ये सिक्किम राज्य में स्थित है। और कौन सा दर्रा भारत और चीन के बीच खुली व्यापारिक सीमा चौकियों में से एक है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये है नाथुला दर्रा। बताइए जयलेपला दर्रा का निर्माण किस नदी के द्वारा हुआ है? तो जयलेपला दर्रे का निर्माण जो है ये हुआ है तीस्ता नदी के द्वारा। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और हम बात कर लेते हैं सिक्किम के हमने कितने दर्रों को पढ़ा है, तो सिक्किम के हमने केवल दो दर्रों को पढ़ा है, ठीक है। एक हमने पढ़ा है नाथुला दर्रा और दूसरा हमने पढ़ा है जयलेपला दर्रा। तो इसको ट्रिक से याद करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन यदि आप करना चाहें तो आप ऐसे कर सकते हैं कि नाथू नाम की जेल है, कहाँ पर स्थित है? सिक्किम में। नाथू जेल कहाँ है? सिक्किम में स्थित है। तो इस प्रकार से नाथुला दर्रा और जयलेपला दर्रा सिक्किम में स्थित है। नेक्स्ट वन की बात करें, अभी सीमा सड़क संगठन ने पूर्वी लद्दाख में किस दर्रे पर 9300 फीट की ऊंचाई पर दुनिया की सबसे ऊंची मोटर वाहन चलाने योग्य सड़क का निर्माण किया है? तो किस दर्रे पर निर्माण किया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा उमलिंगला दर्रा पर। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए हाल ही में सीमा सड़क संगठन यानी कि V R O border road organisation ने 9300 फीट की ऊंचाई पर उमलिंगला दर्रा पर दुनिया की सबसे ऊंची मोटर योग्य सड़क बनाई गई है, ठीक है। और उमलिंगला दर्रा जो है भारत के लद्दाख में दुनिया का सबसे ऊंचा मार्ग है, जो तिसुमले और डैम चौक की बस्तियों को आपस में जोड़ता है। बताइए निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है? तो अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ने वाला दर्रा जो है ये है बोमडीला दर्रा। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और बोमडीला दर्रा अरुणाचल प्रदेश में है और 4331 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और ये दर्रा अरुणाचल प्रदेश को लिहासा से जोड़ता है, ठीक है। और लिहासा कहाँ का है? तो ये चाइना के तिब्बत का एक स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दर्रे के पास से ब्रह्मपुत्र नदी भारत में प्रवेश करती है? तो ब्रह्मपुत्र नदी जो है ये यांगाप दर्रे के पास से भारत में प्रवेश करती है। और यांगाप दर्रा कहाँ पर स्थित है? ये अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। अरुणाचल प्रदेश को म्यांमार से कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों दिहांग दर्रा। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। दिहांग दर्रा अरुणाचल प्रदेश में है और ये अरुणाचल प्रदेश को म्यांमार से जोड़ता है। कुमाजवंग दर्रा कहाँ पर स्थित है? तो ये भी अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। अरुणाचल प्रदेश के छह प्रमुख दर्रों को हमने पढ़ा है और इन छह प्रमुख दर्रों को यदि हम ट्रिक से याद करें तो आपको एक ट्रिक लगाना है कि अरुण जो है, ठीक है, अरुण पूछ रहा है अपनी दीदी से कि दीदी बुक याद नहीं हो रही है। दीदी कह रही क्यों? तो कह रहा है कि बुक बड़ी है, मतलब बहुत ही ज़्यादा उसमें मैटर दिया हुआ है, ठीक है। तो अरुण कह रहा है कि दीदी बुक याद नहीं हो रही है क्योंकि बुक बड़ी है। तो अरुण दीदी सॉरी दीदी बुक याद और बड़ी, ये शब्द हमें पकड़ना है। तो दीदी के दी से बन जाएगा दिहांग दर्रा, दूसरे दी से बन जाएगा दीपू दर्रा, बुक के बू से बन जाएगा बुमला दर्रा और का से बन जाएगा कुमाजबंग दर्रा, याद से बन जाएगा यांगयाप दर्रा और बड़ी है ना बुक तो बोम बोमडिला दर्रा जो है बड़ी शब्द से बन जाएगा। तो ये अरुणाचल प्रदेश के प्रमुख दर्रे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्यों ने भारत में किस दर्रे से होकर प्रवेश किया था? तो आर्यों ने भारत में खैबर दर्रे से होकर प्रवेश किया था। ठीक है, याद रखना, इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं। सिकंदर ने किस दर्रे के माध्यम से भारत में प्रवेश किया था? तो सिकंदर ने भी खैबर दर्रे के माध्यम से भारत में प्रवेश किया था। खैबर दर्रा ये पाकिस्तान में स्थित है और ये काबुल को पेशावर से जोड़ता है। खैबर दर्रा किन दो देशों को जोड़ता है? तो ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान को आपस में जोड़ता है। ठीक है, नेक्स्ट है, कौन सा दर्रा केरल और तमिलनाडु को जोड़ता है? तो केरल और तमिलनाडु को पालघाट दर्रा जोड़ता है। और पालघाट दर्रा जो है ये तमिलनाडु के कोयम्बटूर, ठीक है, और केरल के पलक्कड़ के बीच स्थित है। तो देखिए, यदि राज्य पूछे जाएं तो ये केरल और तमिलनाडु को जोड़ता है, ठीक है, लेकिन यदि शहर पूछे जाएं तो ये तमिलनाडु के कोयम्बटूर और केरला के पलक्कड़ को आपस में जोड़ता है। और कितनी ऊंचाई पर स्थित है? तो 622 मीटर की ऊंचाई पर ये स्थित है। कौन सा दर्रा नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ी के मध्य स्थित है? तो पालघाट दर्रा नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ी के मध्य में स्थित है। कौन सा दर्रा केरल के तिरुवनंतपुरम को तमिलनाडु के मदुरई से जोड़ता है? तो देखिए, इस प्रकार से भी क्वेश्चन बन सकता है ना कि केरल और तमिलनाडु को कौन सा दर्रा जोड़ता है, तो आप कहेंगे सेनकोट्टा दर्रा। या फिर पूछा जाए कि तमिलनाडु शहर और मदुरई शहर को कौन सा दर्रा जोड़ता है, तो आप कहेंगे सेनकोटा दर्रा। ठीक है, राज्य भी पूछा जा सकता है और शहर भी पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे दक्षिणी दर्रा कौन सा है? भारत का सबसा सबसा सबसे दक्षिणी दर्रे की हम बात कर रहे हैं। ठीक है, तो जो सेनकोट्टा दर्रा है ना, ये सबसे दक्षिणी दर्रा है। सियाचिन और हिस्पर दर्रे किस हिमालय पर स्थित हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा ये दर्रे वृहद हिमालय पर स्थित हैं। नेक्स्ट है, पिपली घाट दर्रा किस पर्वतीय भाग में स्थित है? करेक्ट आंसर हो जाएगा अरावली भाग, पर्वतीय भाग में। नेक्स्ट है, कुल्लू घाटी किन पर्वत श्रेणियों के बीच में अवस्थित है? करेक्ट आंसर हो जाएगा धौलाधार तथा पीर पंजाल श्रेणियों के बीच में। नेक्स्ट है, लद्दाख और तिब्बत को कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो चांगला दर्रा जो है ये लद्दाख और तिब्बत को जोड़ता है।
कौन सा दर्रा उत्तराखंड और तिब्बत को जोड़ता है और गंगोत्री गंग, गंगोत्री के उत्तर में स्थित है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा मुलिंगला दर्रा। नेक्स्ट है, उस्पलता दर्रा किन दो देशों के बीच में स्थित है? करेक्ट आंसर हो जाएगा चिली और अर्जेंटीना के बीच में है उस्पलता दर्रा। नेक्स्ट है, बुरहानपुर तथा असीरगढ़ दर्रे किस राज्य में स्थित हैं? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये मध्य प्रदेश राज्य में स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा दर्रा भारत और चीन के बीच में स्थित है? तो देखिए दोस्तों, जो काराकोरम गलियारा या फिर काराकोरम दर्रा है ये भारत और चाइना के बीच स्थित एक पहाड़ी दर्रा है। ठीक है, और हम पहले भी बता चुके हैं कि ये दर्रा कहाँ पर स्थित है। तो ये जो दर्रा है ये लद्दाख में स्थित है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमने भारत के जितने भी प्रमुख दर्रे थे उन सभी को डिस्कस कर लिया है और सभी दर्रों को हमने बिल्कुल क्रम से डिस्कस किया और जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट बन सकते थे दर्रों से उनको भी हमने डिस्कस किया है। ठीक है, तो आपको मेरे पढ़ाने का तरीका और कंटेंट की क्वालिटी अच्छी लग रही है और यदि आप इसी प्रकार से Current Affairs या फिर Static Gk या फिर साइंस को पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी तीनों e-book को परचेस कर सकते हैं। इन तीनों e-book का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अभी ऑफर भी चल रहा है, यदि आप Static Gk की बुक परचेस करते हैं तो आपको साइंस की e-book बिल्कुल फ्री दी जाएगी। ठीक है, तो फटाफट से इस ऑफर का लाभ लीजिए। और एक क्वेश्चन आपको छोड़कर जा रहा हूं, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि जो अटल सुरंग है ये किस दर्रे में स्थित है। ठीक है, फटाफट से अपना आंसर लगाइए। और वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और इसी प्रकार से यदि आप चाहते हैं और वीडियो देखना तो हमारी प्लेलिस्ट को विजिट कीजिए। प्लेलिस्ट की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर आई बटन में मिलेगी, या फिर आप डायरेक्टली चैनल को विजिट करके कई सारे महत्वपूर्ण वीडियो देख सकते हैं। तो thank you दोस्तों, आपके bahadur sir मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।